मैं आपसे एक बहुत ही सरल प्रश्न पूछना चाहती हूँ, पर ये एक ऐसी चीज है, जिसे सभी डूंडते हैं, कोई खुशी कैसे पा सकता है? ये एक वाकई सरल प्रश्न है, पर आज कोई भी खुश नहीं है. आप ऐसा क्यों कह रही हैं? क्या मैं दुखी दिख रहा हूँ? आप नहीं, पर हमारे आसपास कई लोग खुश नहीं हैं. या वे दूसरों की वज़ा से खुश नहीं हो पा रहे हैं, या उनके पास जो है, उससे वे हमेशे कुछ और तलाश्टे रहते हैं. उनकी इच्छाएं बहुत एक हो सकती हैं, या फिर अनुभव की इच्छा, या कुछ भी. एक सरल बात ये है कि हर इंसानी अनुभव का एक रासायनिक आधार है. जिसे आप शान्ती कहते हैं, वो एक तरह का रासायन है. खुशी या आनंद दूसरी तरह का रासायन है, परमानंद एक तरह का रासायन है, पीड़ा, चिंता और तनाव एक और किसम के रासायन है. हर स्थर के अच्छे और बुरे एहसास आपके भीतर एक रासायनिक बुनियाद से जुड़े हैं. या कहें कि आप खुद एक तरह के रासायनिक सूप हैं, सवाल बस ये है कि क्या आप एक भेतरीन सूप हैं या घटिया सूप? अगर मैं दस अलग-अलग लोगों को सूप बनाने की सामगरी दूँ, एक ही सामगरी, दस लोग एक जैसा सूप नहीं बनाएंगे, दस सूप के दस अलग-अलग स्वाध होंगे, हालांकि सामगरी बही है, इसी तरह हम सभी एक ही सामगरी से बने हैं, पर देखिए हमने खुद को कितने तरीकों से बनाया हैं, तो सूप बनाने पर ध्यान देने का समय है, ताकि ये एक अच्छा सूप हो, ये घटिया सूप नहीं हो, अगर आप आनंद का रसायन स्थापित करेंगे, तो आप ऐसे ही होंगे, हम लोगों को यही सिखा रहे हैं, हम उन्हें खुश या शान्त होने की सलाह नहीं दे रहे, हम उन्हें उनकी केमिस्ट्री को मन चाहा रूप देना सिखा रहे हैं, अगर आप आनंद का रसायन बना लें, तो खुश होने की चिंता क्यों होगी, आप खुश ही होंगे? वाकई सद्गुरू, आपने वाकई ऐसा संगठन बनाया है, जहां भहुत से लोग वॉलेंटियर हैं, वे खुश हैं, उधारन के लिए एक सकरात्मक माहोल और संस्कृती हैं, आपने ऐसा संगठन कैसे बनाया? मेरे पास अधभुत लोग हैं? मैं जहां भी जाता हूँ, मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ, मेरे चारों और खुशी और प्यार के आंसु देखे बिना, मेरा एक भी दिन नहीं गुजरता, हर दिन, कोई ना कोई प्यार और खुशी के आंसु बहता है, मुझे नहीं लगता कि दुनिया में जीने का इससे बहतर कोई तरीका है हम सब ही को अपने चारों और आनंद और खुशी का अपना घेरा बनाने का प्रयास करना चाहिए क्योंकि यदि आप अपने स्वभाव से खुश नहीं है यदि आप हमेशा दुख के भय के साथ घूमते रहते हैं जब तक दुख का डर आप में है आप अपने जीवन में हमेशा अधूरे कदम उठाएंगे हमेशा आधे कदम अधिकांश लोगों ने खुद को अपंग बना लिया है बस दुख के डर के कारण मेरे साथ क्या होगा? हमेशा यही सवाल जो कुछ भी होता है मैं ऐसा ही रहूँगा जब आपको ये विश्वास होगा सिर्फ तभी आप जीवन के शिखरों को छू कर देखना चाहेंगे अगर कुछ होता है तो आपको कोई फर्क नहीं पढ़ता अगर कुछ नहीं होता है तो भी कोई फर्क नहीं पढ़ता तब ही आप वाकई जीवन के हर आयाम का पता लगाना चाहेंगे तो सबसे पहली और सबसे महत्वपून बात ये है कि आपके होने का तरीका आपके आसपास की चीजों से तैन नहो अगर आप खुद में ये पहलू ले आएं तो दुख का कोई डर नहीं होगा जब दुख का कोई डर नहीं होगा तब आप बिना किसी हिच के चाहट के जीवन के हर आयाम को छूपाएंगे